दोस्तों, मैं पिछले एक साल से प्लान कर रहा था कि अपने YouTube channel पर एक YouTube videos का सीरीज डाल दूं Be Secure Be Safe नाम का, जिस पर मैं डिस्कस करूं आप लोगों के साथ कि कैसे हम डिजिटली सेफ रखें खुद को। जितना ही हम टाइम के साथ आगे बढ़ रहे हैं इंटरनेट की दुनिया में, उतना ही अनसेफ अनसिक्योर हो रहे हैं लैक ऑफ नॉलेज के कारण। और एक बेसिक नॉलेज का हैकर भी हमें आसानी से हैक कर लेता है, हमारा आईडी को हैक कर लेता है, हमारा डिवाइसेस को हैक कर लेता है। दोस्तों, यहाँ पे एक बात और बता दूं कि जितने सारे लोग मेरा YouTube videos देखते हैं उनमें से 1.7% लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हैं, तो ये बहुत ही दर्दनाक है मेरे लिए। जितने सारे लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग प्लीज़ ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, जब कोई भी हैकर आपका फेसबुक, इंस्टा, जीमेल जैसे कुछ भी अगर हैक करना चाहता है तो उसके लिए सबसे आसान रास्ता है और सबसे पहले जो ट्रैप वो यूज़ करता है आपको फंसाने के लिए वो होता है फिशिंग। और फिशिंग स्पेशली दो तरीके का होता है, एक होता है चारा डाल के मछली पकड़ना, ये वाला फिशिंग FISHING, और एक होता है एक इंसान को चारा डाल के इंटरनेट की कोई भी अकाउंट को हैक कर लेना, वो होता है PHISHING। तो फिशिंग अटैक करते हैं सुपर फिशिंग नाम की एप्लीकेशन को यूज़ करके, या फिर काली लिनक्स में phishing framework, social engineering framework जैसे चीज़ों को यूज़ करके वो फेसबुक, इंस्टा, जीमेल या फिर जो भी अकाउंट को हैक करना चाहता है उसका ही क्लोन वेबसाइट, बिल्कुल सेम दिखने वाले एक वेबसाइट को वो बनाता है और उसका एक URL link create करके आप तक भेजता है। तो मान लीजिए वो हैकर आपका Instagram अकाउंट हैक करना चाहता है, तो ऐसे ही कुछ प्लेटफॉर्म को यूज़ करके वो Instagram की लॉगिन पेज जैसा दिखने वाला एक क्लोन वेबसाइट हूबहू सेम एक पेज बनाता है वेबसाइट का और उसको आपके जीमेल या फिर फ़ोन नंबर पर भेज देता है। उसको जीमेल आईडी या फिर फ़ोन नंबर आपका कहाँ से मिलता है वो किसी और Be Secure Be Safe series की दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे, चैनल को इसलिए ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना। तो उस लिंक पर आप क्लिक कर देते हो और आपको दिखता है Instagram की लॉगिन पेज जैसा एक बिल्कुल ही सेम वेबसाइट, और वहाँ पे आप अपने यूज़र नेम और पासवर्ड दे के लॉगिन करने की ट्राई करते हो पर नहीं होता है, आप बार बार ट्राई करते हो और तब तक उस हैकर को आपकी Instagram हैंडल की यूज़र नेम और पासवर्ड मिल जाता है और वो तुरंत ही उसका पासवर्ड बदल देता है और जो भी ईमेल आईडी और फिर फ़ोन नंबर यूज़ करके आपने वो अकाउंट क्रिएट किए थे वो क्या करता है उसे बदल देता है, जिसके लिए आप फॉरगॉटन पासवर्ड पे जाके अपना पासवर्ड चेंज करके दोबारा अकाउंट का एक्सेस नहीं ले सकते हो। और साथ में वो हैकर आपका अकाउंट को यूज़ करके कुछ भी कर सकता है या फिर वो अकाउंट ही डिलीट कर सकता है। तो आप जान लेते हैं ऐसी phishing attack से हम कैसे सिक्योर रख पाए अपने आप को। Step number 1, check URL। दोस्तों, आपको जो भी मैसेज भेजा जाता है, अगर कोई आपको बोलता है कि ये फेसबुक को लॉगिन कर लो ये इस लिंक पर क्लिक करके, तो चेक करना कि उस पर लिंक जो है उस पर पहले FB है या नहीं। अगर कोई भी गूगल अकाउंट के बारे में लॉगिन करने के लिए बोल रहा है तो पहले GL है कि नहीं, क्योंकि गूगल के, फेसबुक के जो भी ऑफिशियल जो ID होता है उनका पहले ही लिंक का पहले ही 2-4 लेटर देख के आप समझ सकते हो कि वो ऑफिशियल लिंक है या नहीं। अगर नहीं है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो phishing attack हो सकता है। स्टेप नंबर 2, जो भी लिंक आपको भेजे गए हैं उसका 4-5 लेटर आपको देखने चाहिए। जो भी लिंक आपको कोई भी किसी भी वेबसाइट का लिंक हो, कुछ भी लिंक हो, उस पर HTTP होता है या फिर HTTPS होता है। अगर कोई भी आपको कुछ भी लिंक शेयर करता है उसके पहले HTTP है, HTTPS नहीं है, तो उस लिंक को बिल्कुल ही ओपन मत करना। अगर HTTPS वाले लिंक को ही ओपन करोगे, HTTP वाले लिंक को ओपन नहीं करोगे, तो इससे सिर्फ फिशिंग नहीं, बहुत सारे अलग अलग तरीके का अटैक से आप बच सकते हो। स्टेप नंबर 3, दोस्तों मान लीजिए आप जल्दबाजी में उस लिंक को ओपन कर लिया है और ओपन करने के बाद आपको लग रहा है ये तो फिशिंग विशिंग नहीं है, तो सबसे पहले आप लोग उस वेबसाइट के नीचे चले जाना, एकदम नीचे। अब उस नीचे आपको एक चीज़ ज़रूर दिख रहा होगा, वहाँ पे कॉपीराइट 2021 दिखाएगा, क्योंकि 2021 चल रहा है तो 2021 दिखाएगा। अगर आपका जो नीचे आपको कॉपीराइट 2021 के बदले पिछले का साल दिखा रहा है, 2020, 19, 18, 17 कुछ भी दिखा रहा है, तो मान लेना है गारंटीड है कि ये कोई ट्रैप है आपको फंसाने के लिए। दोस्तों स्टेप 4 है सबसे मजबूत तरीका एक फिशिंग वेबसाइट को पकड़ने के लिए। जब आप कोई भी वेबसाइट ओपन करते हो तो सबसे ऊपर एक लिंक दिखता है आपको। अगर कोई भी आपको कुछ गड़बड़ वाला लिंक भेजा है तो उस लिंक में ऊपर जो लिंक होता है उस पर कुछ स्पेलिंग मिस्टेक होगा। मान लीजिए वो गूगल का जीमेल का अकाउंट, जीमेल का पेज भेजा है, तो जीमेल वाला gmail.com के जगह .com में गड़बड़ होगा, या फिर जीमेल में स्पेलिंग मिस्टेक होगा। अगर फेसबुक का भेजा है तो facebook.com की जगह कुछ और होगा, या फिर फेसबुक के अंदर ही स्पेलिंग मिस्टेक होगा। तो इस टाइप का स्पेलिंग मिस्टेक जो भी वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक वो क्रिएट करके भेजा है तो उस पर जो लिंक, मेन लिंक है उस पर ही स्पेलिंग मिस्टेक होगा। और वो चीज़ अगर आप पकड़ लेंगे तो बहुत आसानी से आप समझ जाएंगे कि ये कुछ गड़बड़ है, यहाँ पर मुझे फंसाने के लिए ये चीज़ करा जा रहा है। तो यही कुछ तरीका है जिससे आप बच सकते हो बेसिकली फिशिंग से। और फिशिंग एक ऐसा तरीका है जो कोई भी 100% गारंटी के साथ नहीं बोल सकता है कि मुझे बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स पता है फिशिंग से बचने के लिए, कोई मुझे फिशिंग से कोई अटैक नहीं कर सकता है, मेरे आईडी को एक्सेस नहीं ले सकता है, तो ये गलत है। 4-5 साल पहले एक नया तरीका था जो phishing attack करते थे उनके पास, वो क्या करते थे, एक लिंक बना के, मान लीजिए आपने मेरे को भेज दिया और एक लिंक बना के मैंने लिंक ओपन किया, मेरे अकाउंट को एक्सेस आपको मिला या फिर नहीं मिला वो अलग बात है। और मेरे पास जितने सारे जीमेल होते थे उन सभी लोगों के पास मैसेज चला जाता था, सेम मैसेज सेम लिंक के साथ, और वहाँ पे लिखा होता था कि इंताज ने ऐसा मेल भेजा है, तो वो लोग भी ओपन करते थे और उनके पास जितने सारे मेल्स होते थे वो सभी लोगों के पास दोबारा वो मेल पहुंचता ही रहता था, बिल्कुल कोरोना की तरह। तो फिशिंग से कोई नहीं बच सकता है, 100% गारंटी के साथ नहीं बोल सकता है। फिर भी आपको जितना नॉलेज मिला है मैं उम्मीद के साथ बोल सकता हूँ कि आप पहले से बहुत ज़्यादा अपने आप को सेफ एंड सिक्योर रख पाएंगे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बहुत सारे सेफ एंड सिक्योर सीरीज़ आने वाला है, बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं उसके लिए। और इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना। इस वीडियो के बारे में आपका कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट कर देना। और ये वीडियो क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के साथ अपलोड किया है, अगर आप में से कोई भी यूट्यूबर देख रहे हैं तो ये वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर सकता है दूसरे लोगों तक ये मैसेज पहुंचाने के लिए, या फिर इस वीडियो को शेयर कर सकता है अपने दोस्तों में, अपने दोस्तों को सुरक्षित रखने के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।